एक ओनर जिसको पैसो के बहुत प्रॉलम थी जिस जगा पर वो काम करते थे उस ओनर के डेट के बाद अचानक से उन्हें सारी प्रॉपर्टी मिल जाती है इस प्रॉपर्टी के साथ बहुत सारे सिक्रेस निकले क्या एक दुसरे पर भी ट्रस कर सकते हैं या आज कि हमारी 2020 की म मुवी डेंचरेस स्लाइस इसमें हम देखेंगे इसमें अलग-अलग टर्स आते हैं और लास्ट के पेवेक भी बहुत अच्छा है तो लास्ट तक इस वीडियो को ज़रू देखेगा अब बिना किस देरी के इस्पेंशन स्टार्ट करते हैं मुवी स्टार्ट होती है और हम हमारी मेन कैरेक्टर जिसका नामें केटी इसे एक डाइनवर में काम करता हो देख सकते हैं उसका हजबन आडम में उसके शिफ्ट खतम होने का वेट कर रहा था एक्चुली बहुत ही यंग एज में इन्होंने शादी कर ली आडम स्कूल में है और उससे केटी सपोर्ट करती है यह दोनों बहुत ही होफफूल थे कि एडम को अच्छी सी जॉब लगीगी तो इंकी सिजुएशन चेंज हो जाएगी अजनासे एक आदमी गन लेकर डाइनर रूटने लगता है जब उस आदमी का ध्यान नहीं था तो एडम ने उस पर हमला कर दिया वहाँ के लोग को उ तुम किसी को हायर कर सकते हो लेनर ने कहा कि मैंने एक आदमी को किया था पर एक दिन अचनक से वो गायव हो गया उसके बाद वो किसी को भी नहीं मिला इसके बारे में मूवी में हमें आगे पता चलेगा इसके बाद जब केटी घर पर आती है तो हमें पता चलता है कि आज क लेकर बाहर आता है कि घर में कोई भी नहीं है आज रात उसके आडब के साथ जो फाइट होई थी इसके बारे में वो बात करते है लेनर ने कहा कि मुझे तुम्हें पैसो की हेल्प करने तो केटी उसे मना करती है कहती है एडम को जॉब की जुरूरत है फिर अगले दिन से गार्डन को मैनेज करने के लिए एडम को यहाँ पर जॉब मिल जाता है एक दिन इनके घर पर एक रियल एस्टेट एजेंड आया जिसका नाम था मीकी मीकी केटी से कहता है मेरे क्लाइन को एक घर बहुत ही पसन आया तो मैं जितना आमांट चाहिए उतना वो पेक कर सकता है केटी उसे कहते है यहाँ के ओनर यहाँ नहीं सेल करना चाहते है पर मीकी बहुत ही कंसिस्टन था केटी को बहुत ही अजीब लगा एडम भी वंडर करता है कि इस हाँस की किमत क्या होगी एडम फिर से इन दोनों की रिलेशनशिप को सुधारने का ट्राइ कर रहा था और केटी को भी ट्राइ पसन आया केटी को जिस एजनसी की तुरू जॉब मिला था उसका ओनर यह लेनर्ड को मिलने के लिए आता है उसे पूछ रहा था कि केटी किस तरीके से उसका खैल रखती है और लोगों का खैल रखते हुए उनका कोई फाइदा ना उठा है इसलिए हमेशा वो इंस्पेक्ट करते रहते है आज लेनर्ड ने केटी को पे कर दिया जब बाद में इस चेक को देखती है तो यह सेवन थाउजन डॉलर्स का था यह बहुत जादा वैसे थे यह दोनों फिगर आउट नहीं कर बात है कि ऐसा कैसे हुआ फिर केटी को याद आता है कि उसने लिनर्ड से उनकी financial situation के बारे में बात की थी वो गहती हमें फिर से वापस जाना पड़ेगा हमें पैसे नहीं ले सकते पर आज बहुत ही लेट हो चुका था अगर उनने बिल्ड सेगरा पे नहीं किये तो उनकी बीजली गट जाएगी तो आडम कहता है आज हम इस चेक को deposit कर देते बाकी पैसे वापस कर देंगे अगली दिन केटी लेनर्ड के हाँ जब काम पर आए तो उसकी date हो चुकी थी यह natural date थी केटी को बहुत बुरा लगता है अडम उसके पास आया तो लेनर्ड के हाथ में एक चावी थी वो वंडर करता है कि चावी किस की है उसने एक बॉक्स कोल कर देखा जिसमें लेनर्ड की बहुत सारी चीज़े थी इसमें लेनर्ड की गल्फरेंड के फोटो देखता है वो जब यंग थी तभी उसका अक्सिड़न्ट हो गया था इसलिए लेनर्ड ने कभी भी शादी नहीं की इसी बॉक्स के नीचे उन्हें बहुत सारे पैसे मिले अवे दोनों डिसकर्स करते कि इसका करना क्या पड़ेगा अडम कहता है कि अगर हमने इस पैसों के बारे में किसी को भी बता दिया तो पैसे कही ना कही पुलिस के लॉकर में पड़ेंगे हमें इन पैसों की बहुत जरूरत है केटी भी इसके लिए एगरी करती है इसके बाद पुलिस इन्वेस्टिकेशन होई अडम और केटी ने डिसाइड किया था कि जब तक पुलिस इन्वेस्टिकेशन खतम नहीं हो जाती तब तक सारा रोटीन वो सेम रखेंगे आज केटी फिर से अपनी एजनसी में न्यू जॉब देखने के लिए जाती है वहाँ के मैनेजर ने उसे कहा कि जब तक पुलिस इन्वेस्टिकेशन खतम नहीं हो जाती तब तक हम तुमें कोई भी नू जॉब नहीं दे सकते इसे के बैरलल में एडम ने भी बहुत ही अच्छी कमपनी में एक इंट्रिव्यू दिया था पर वो भी रिचेक्ट हो जाता है वो फिर लेनर्ड के घर में पैसे देखने के लिए आया पर नीचे से उसे कुछ आवाज आता है ये वो देखने के लिए गया पर पीछे से उस पर किसी ने हमला कर दिया जब उसे होश आया तो केटी को अपने पास बुलाता है हो सकता है अब ये पैसे यहां रखना सेफ नहीं तो एक लॉकर रेंड करकर वहाओ रख कर आते है जब ये दोनों यहां से जा रहे थे तो मीकी जो एक रियल इस्टेट एजन है भी या नहीं ये उन दोनों पर नज़र रख रहा था ये दोनों आज बहुत ही खुश थे तो घर आकर इंटिमेट हो जाते है लास्ट फॉर्मेलेटिस कम्प्लीट करने के लिए डिरेक्टिव ने केटी को पुली स्टेशन बुलाया इस दुनिया में कोई भी नहीं तो इसके वीच कम्प्लीट करेगी इसके लिए बहुत सारे पैसे लगेंगे फिर भी ये पे करने के लिए केटी रेडेटि थी जब केटी और एडम मेमोरियल पर थे तो लिनर्ड की लौयर वहाँ पर आती है उसने उनसे कहा कि सारी ब्रॉपर्टी लेनर ने केटी को दे दिये एक दिन अचानक से सिक्रेटली उसने उसे बुलाय हुआ था इस बात पर केटी बिलिव नहीं कर पाई वो दोनों बहुत ही खुश थे जाते जाते केटी और लॉयर जब अकिली थी तो लॉयर उसे कहती है तुम्हें अब सावधान रहना पड़ेगा अगर पुलिस इन्वेस्टिकेशन में कुछ घरबर हुई तो तुम्हारे हाथ से सारी चीज़े चाह सकती है सारी प्रॉपर्टी तुम्हें मिली इस बात से एडम को भी प्रॉलम हो सकता है तुम्हें जरा सावधान रहना पड़ेगा अडम और केटी अपने फ्यूचर को लेकर बहुत कुछ थे अलग-अलग प्लैनिंग्स बनाते है अगले हे दिन ये लेनाइट के घर में मूवीन हो गए थे अडम को पुलिस डेशन से कॉल आया और उसे मिलने के लिए बुलाया गया था जब वहाँ पर पहुचा तो उसे पता चलता है कि उसे किसी ने भी कॉल नहीं किया था ये बात डिरेक्टिव ने नोटिस की उसे लगता है कि अडम कुछ ना कुछ तो Suspicious है आज केटी से मिलने के लिए फिर से मीकी घर पर आया था वो कहता है कि मुझे लिनेट के बारे में पता चला अब यह property किसे ना किसे को तो sell करनी ही पड़े की केटी कहती कि सारी property मुझे मिली है और मैं sell नहीं करने वाली मीकी इस बात पर believe नहीं करता वो गहता है इस तरीके की will कोई भी बना सकता है मेरी तुम पर नजर रहेगी केटी ने का कि अब नेस्ट बार तुम मेरे lawyer से बात करोगे रात में केटी disturbed थी Adam को इस सारी चीज़ों के बारे में बता दिया Adam कहता है हमें Mickey को ignore करना चाहिए जितनी कम चीज़े हमारी और police investigation में उतना ही अच्छा होगा केटी ने बातरों में Adam के एक watch notice की जो बहुत ये expensive थी Adam पहले भी बोल रहा था कि ओ फिर से आप गरीब नहीं रहना चाहता केटी ने उससे कहा था कि इस तरीके कि कोई भी चीज़े उन्हें नहीं करनी है सब कुछ normal दिखना चाहिए पर Adam में बात माननी रहा अगले दिन investigation करते हुए डिटेक्टू केटी के पास आए तो उसे पता चलता है कि केटी को एक घर मिल चुका है डिटेक्टू को फिर से इन दोनों पर शक कया उसने investigation कि लेनर्ड ने केटी को 7,000 डॉलर्स का चेक दिया था इसके बार में उसे पता चला वो उन पर और भी ज़्यादा शक करने लगती है आज कल सारी चीज़ों को लेकर केटी ज़रा डर रही थी वो लेनर्ड के ओफिस में डूनती है कि उसने इतने सारे पैसे रखे क्यों थे एडम कहता है कि आप फरक क्या वरता है इस बात को तुम जाने भी दो डिरिक्टू ने केटी के एजनसी के मैनेजर से बात की मैनेजर बहुत ही गुसा हो जाता है उसे लगता है कि शायद केटी लेनर्ड का फाइदा उठा रही थी आज केटी जब घर को चेक करे ही थी तो उसे एक एटिक मिला इसमें एक सिगरेट डोर था जिसके अंदर जाने पर उसे एक जगा पर डेट बोड़ी मिलती है वो बहुत ही जादा डर गई वो डिस्टबोकर रो रही थी आडम उसे सहारा देता है केटी कहती कि उस आदमी को किस ने मारा और क्यूँ आडम केटी को बहुत सारे डाइमेंड दिखाता है कहता है इस वजह से आडम ने पहले उस डेट बोड़ी को डिसकवर कया था और dead body के पास ये diamond पड़े हुए थे केटी को लगता है कि जो gardener यहाँ पर काम करता था शायद ये वही है ये diamond देखी रहे थे तब ये अचनल से केटी के agency का manager वहाँ पर पोच जाता है वो बहुत ही गुसा था पर केटी उसे घर में भी अंदर नहीं आने देती केटी आडम से कह रही थी कि हमें इस dead body के बारे में पुलिस को बता देना चाहिए आडम कहता है कि इस investigation में और भी कोई problem है तो हम सब को चीज़े lose कर सकते है वो इस body को ठिकाने लगा देता है रात में सो रहे थे तब भी घर में इने किसी की आवाज आई आडम ने केटी को बिना बता एक गन भी बाय कर ली थी एक गन लेकर वो बहार निकलता है पर स्टेज पर एजेंसी का मैनेजर था ये गन देखकर डर गया और वो नीचे गिर जाता है उसकी instantly death हो गई थी इसकी investigation करने के लिए पुलिस को बुलाय जाता है डिरेक्टिव ने केटी से बात किये कहती है यहाँ पर बहुत ही अजीव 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 चीज़े हो रही है और यहोना स्टार्ट हुआ जब यहाँ पर एडम काम करने लग गया उसे पहले सब कुछ नॉर्मल था मुझे बता है कि तुम इस सब में इन्वाल नहीं हो पर तुम्हें अडम पर नज़र रगनी चाहिए अडम का suspicious behavior देकर केटी भी उस पर शक करने लग गई थी अगली दिन केटी फिर लॉयर के पास गए वो सारी चीज़े उसे बता देती है लॉयर ने का कि अगर पुलिस को लगता है कि अडम ने इस सब क्या होगा तो घर की तलाशे लेंगे तुम्हें सारी चीज़े बहुत ही safe रगनी पड़ेगी केटी वे लॉयर के साथ जहाँ पर लॉकर रखा हुआ था वहाँ पर जाकर चेक कर दिया तो लॉकर में कोई भी पैसे नहीं लॉयर गहती कि अडम तुम्हें धोका दे रहा है वो जल्दी से हासे भाग जाएगा केटी घर पर आई तो अडम सारे पैसे लेकर पैकिंग कर रहा था अडम उसे गहता है कि मुझे कई दिनों से लग रहा था कि मेरा कोई पीछा कर आए मैंने उस रियल इस्टेट एजन के बारे में और भी जान कर निकाली उसने एक्चुल में एक रॉबरी की थी ये रॉबरी उसे डायमंड्स की थी इस रॉबरी में उसका पार्टनर वो गाडनर था पर उसे पुलिस ने शॉट किया था उसे छुपने के लिए लेनरर के घर में बहुत ही अच्छी जगा थी तो यही आकर वो छुप कया मिकी बहुत ही डेंजरस है वो इन्हें भी मार सकता है तो इस दोनों मिलकर यहां से भाग रहे थे अचानक से मिकी इनके घर में घुष आया उसने केटी पर गन लगा दी वो बुषता है कि डायमंड्स का है एडम ने भी अपनी गन निकाल ली कहता है कि उसे जाने दो मिकी एडम को शूट कर देता है एडम बहुत ज़ादा इंजोर डू चुका था मिकी उसे देखने के लिए गया पर एडम भी उसे शूट कर देता है केटी उसके पास आई एडम की हालत बहुत ही खराब थी वो बहुत रोती है उसके पास ही एडम की डेथ हो गई उसे बहुत बुरा लगता है कि उसने एडम पर शक किया था केटी को ढूंदे हुए लॉयर उसके पास आई जो भी हुआ यह सब बात है केटी लॉयर को बताती है लॉयर कहती है कि मीकी बहुत इस्टूपीड था उसे छोटा सा काम भी करना नहीं आया वो बातों बातों में डायमंड्स की वर्थ बता देती है केटी को इस बात पर शक आया तो लॉयर ने भी सब कुछ बाते बता दी उसने का कि मैं मीकी को दिप्रेजेंट कर रही थी वो अपनी सिचुएशन से तंग आ गई थी तो इसी वज़े से मीकी को रॉबरी में उसने हेल्प की थी और वो केटी पर गन लगा थी केटी की डायमंड्स का है वो से मारने वाली थी तब ही डिरेक्ट्व वहाँ पर पहुश कर लॉयर को मार देती है केटी ने ओल्री डिरेक्ट्व को कॉल लगा दिया था और इसके बाद चार मन्स गुजर चुके है हम देखते हैं की केटी प्रेगनन थी उसके बाद डिरेक्ट्व आई डिरेक्ट्व उसे बेवी के लिए कॉंग्रेश चूलेट कर दिया केटी ने का कि अब भी मुझे डायमंड्स के बार में कुछ भी पता नहीं आडम नहीं उन्हें सेफ रखे थे इसके बाद डिरेक्ट्व यहाँ से चलेगी हम केटी को लेनर्ट की गार्डन को मेंटेन करता देखते है यहाँ पेड़ के नीचे कुछ पानी कीरा और यही पर हम डायमन को देख सकते है यह डायमन अब केटी को मिल चुके थे पुलिस के एज़ भी खतम हो चुकी है अब उसे कोई भी प्रॉलम नहीं आएगा इसे के साथ इस मूवी का एंड हो जाता है अगर आप कोई वीडियो अच लगा तो प्लीज से लाइक और कमेंट जरू कर दीजेगा मैं बहुत सारी मूवीज लेकर आता रहता हूँ तो प्लीज इस चानल को सब्सक्राइब कर दीजे और बेल न इडिवेशन आइकों दान में मत भूलेगा हम फिर से मिलेंगी और एक ने मूवी के साथ तब तक लिए थैंक्यू और आप अपने आपका ख्याल रखिये